गुड मॉर्निंग बच्चों, स्वागत है आपका अपनी केमिस्ट्री की क्लास में। ठीक है, हम पढ़ रहे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और हमने अल्कोहल से स्टार्ट किया हुआ है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अल्कोहल्स को आपको आईयूपीसी नोमेनक्लेट कैसे किया जाता है, है ना, इनका नाम कैसे लिखते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं, इनको कैसे वर्गीकृत किया जाता है। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, और नहीं समझ में आया तो एक बार आप रिवाइज करें, क्योंकि मैंने जो हेलो एल्किन्स वाला चैप्टर पढ़ाया था उसमें भी वर्गीकरण कराया था और सेम उसी तरह का वर्गीकरण एल्कोहलों का होता है। ठीक है, अब इस वीडियो में हम देखेंगे कि एल्कोहलों में समावयवताएं कौन-कौन सी पाई जाती हैं। ठीक है ना, अब पहले हम समावयवता वर्ड को समझते हैं। एल्कोहल हमें समझ में आने लग गया। एल्कोहल का मतलब होता है, हम इनको कहते हैं आर ओ एच, यानी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला के साथ ओ एच क्रियात्मक समूह होना चाहिए, चाहे एक हो चाहे ज़्यादा हो। ठीक है ना, अब उनमें समावयवता कैसे प्रदर्शित की जाएगी। अब पहले तो इसको स-, मत-, मीनिंग समझें आप, जैसे हमने हेलो एल्केन्स में पढ़ा था सेम टाइप से आएगा। समावयवता यानी कि सम प्लस अवयवता, आइसोमेरिज्म यानी कि मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम रहेगा लेकिन उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो जाएंगी। तो ये कितने कितने प्रकार से हो सकता है, तो पहले तो हम जानते हैं कि समावयवता दो प्रकार की होती है, संरचनात्मक समावयवता और त्रिविम समावयवता। ठीक है ना, संरचनात्मक समावयवता हम जानते हैं, हम पढ़ चुके हैं कि पांच प्रकार की होती है, लेकिन एल्कोहलों में केवल तीन प्रकार की समावयवता, ज-, संरचनात्मक समावयवता पाई जाती है। चेन आइसोमेरिज्म यानी कि श्रृंखला समावयवता, पोजीशन आइसोमेरिज्म यानी कि स्थिति या स्थान समावयवता, तीसरी क्रियात्मक समूह समावयवता यानी कि फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म। ठीक है, ये तीन तो होती हैं संरचनात्मक समावयवताएं। और त्रिविम समावयवता दो प्रकार की होती है, हम जानते हैं, प्रकाशिक समावयवता और ज्यामितीय समावयवता। इनके लिए अपनी अपनी स्पेशल कंडीशंस हैं कि प्रकाशिक समावयवता के लिए तो किरेल कार्बन का होना ज़रूरी है, ठीक है ना, किरेल कार्बन होगा तो ही समावयवता होगी, अन्यथा नहीं होगी। जबकि ज्यामितीय समावयवता के लिए डबल बॉन्ड या प्रतिबंधित घूर्णन का होना ज़रूरी है, तभी समावयवता होगी, अन्यथा नहीं होगी। ठीक है ना, तो एक एक करके हम सबके बारे में देखते हैं। ये तीन स्पेशली, सबसे पहले अपन बात करेंगे श्रृंखला समावयवता की। ठीक है ना, ये श्रृंखला समावयवता का मतलब क्या है हम जानते हैं। श्रृंखला समावयवता का मतलब समावयवता से पहले जो वर्ड आ जाता है वो भिन्न हो जाता है। ठीक है ना, यानी कि श्रृंखला समावयवता का मतलब हो गया अणुसूत्र तो समान रहेगा लेकिन श्रृंखला भिन्न रहेगी, श्रृंखला बदल जाएगी। कार्बन परमाणु, हाइड्रोजन परमाणु या कुछ अन्य भी जुड़ा हुआ है वो सब कुछ समान रहेगा, श्रृंखला नहीं बदलेगी, लेकिन सॉरी श्रृंखला बदल जाएगी लेकिन अणुसूत्र नहीं बदलेगा। ठीक है ना, देखो जैसे हम एग्जाम्पल जानते हैं, पहले भी पढ़ चुके हैं हम, हम एग्जाम्पल लेते हैं सबसे पहले जैसे C six H thirteen O H, alcohol लेना है हमें तो आर ओ एच का एग्जाम्पल तो लेना ही पड़ेगा। सी सिक्स एच थर्टीन का मतलब बिल्कुल हेलाइड्स की तरह करना है हमें, पहले छः कार्बन की चेन बना दी, ठीक है ना, छः कार्बन में यहाँ ओ एच लगा दिया तो ये बन गया हेक्सेनॉल, ठीक है ना। ये श्रृंखला हो गई एक छः कार्बन की। संयोजकता पूरी करेंगे तो अपने आप ही हो जाएगा, ये यहाँ के बीच वालों पर सब एच टू लग जाएगा, किनारे वाले पर एच थ्री लग जाएगा, ठीक है। फिर हम यहाँ श्रृंखला चेंज करनी है तो हम छः से बढ़ा नहीं सकते, मैक्सिमम छः कार्बन है तो हम छोटा करते हैं, यानी कि हमने पाँच कार्बन कर दिया और ओ एच लगा दिया। अब एक सी, एक कार्बन बच गया, एक सी बच गया तो उसको जोड़ने का क्या तरीका बताया था मैंने, बिल्कुल ठीक, किनारे वालों को छोड़ दो और बीच में कहीं भी जोड़ दो। तो मान लो मैंने यहाँ जोड़ दिया, ठीक है ना, तो ये पेंटेन श्रृंखला बन गई। नंबर देंगे इधर से, ठीक है ना, टू, टू पर ये सी एस थ्री मेथिल ग्रुप हो गया, तो इसका नाम होगा टू मेथिल पेंटेनॉल, ठीक है ना। अब देखो, और अब चार कार्बन की श्रृंखला कर देते हैं, चार कार्बन की श्रृंखला कर दी। अब वही बात, किनारे वाले को छोड़ दो और बीच में कहीं भी जोड़ दो। छह कार्बन थे, चार जोड़ चुके हैं, दो बच रहे हैं, तो एक को यहाँ जोड़ दिया और एक को यहाँ जोड़ दिया। नंबरिंग करिए इसकी, ठीक है ना। तो एक मेथिल ये रहा, एक मेथिल ये रहा, यानी कि two three di methyl butanol, चार कार्बन की चेन है ना, तो ये होगा ब्यूटेनॉल, ठीक है ना। और इससे छोटा करें हम, प्रोपेनॉल पे जाएं तो तीन कार्बन तो हो गए, तीन और बच रहे हैं, अब बीच वाला एक ही कार्बन बचा है, किनारे पे तो हम जोड़ ही नहीं सकते, एक यहाँ जोड़ दिया, एक यहाँ जोड़ दिया, पाँच को हो गए, एक और बचेगा, तो एक और बचेगा, या तो यहाँ जोड़ना पड़ेगा, या यहाँ जोड़ना पड़ेगा, या यहाँ जोड़ना पड़ेगा, यहाँ कहीं भी एक जगह जोड़ेंगे और कहीं भी एक जगह जोड़ेंगे तो मान लो यहाँ जोड़ दिया तो एक दो तीन चार कार्बन की चेन आ गई, यहाँ जोड़ते हैं तो एक दो तीन चार, यानी कहीं ना कहीं से चार कार्बन की चेन आ गई, वो हम पहले ही लगा चुके हैं। अब हमें श्रृंखला समावयवी बनानी हो तो, तो क्या करना होता है, श्रृंखला परिवर्तित करनी होती है। तो यहाँ देखो हेक्स, यहाँ है पेंट और यहाँ है ब्यूट, ठीक है ना। तो यहाँ अलग अलग श्रृंखलाएं आ रही हैं, कुल मिला के छः कार्बन होने चा-, हो जाने चाहिए। यहाँ हेक्स में ऑलरेडी छः थे, यहाँ मैथ और पेंट एक और पाँच छः हो गए, यहाँ डाई मैथिल यानी कि एक प्लस एक और ब्यूट यानी कि चार हो गए छः कार्बन, ठीक है ना। तो देखिए हम C six H thirteen O H के एग्जाम्पल्स देखते हैं। अभी मैंने बताया थे आपको, पहले तो हमने छः कार्बन की चेन सीधी सीधी बना दी तो हेक्सेनॉल बन गया, फिर पाँच कार्बन की चेन उसमें एक सी लगा दिया, ये टू की जगह थ्री भी हो सकता था, ठीक है ना, सेम बात रहेगी, टू मैथिल पेंटेनॉल, और अगर य-, इसकी जगह यहाँ की जगह मैं इसको यहाँ लगा दूँ तो ये थ्री मैथिल पेंटेनॉल हो जाएगा, ठीक है। और मैंने यहाँ चार कार्बन की श्रृंखला बना दी, तो देखिए मैंने टू और थ्री डाई मैथिल ब्यूटेनॉल लिखा है। इसको मैं ऐसे भी कर सकती थी कि दोनों ही मैथिल ग्रुप को यहीं लगा देती इसी कार्बन पर, तो ये to to di methyl butanol हो जाता, ये यहाँ लगा देती तो three three di methyl butanol हो जाता, एक ही बात थी, लेकिन ब्यूटेनॉल श्रृंखला तो मिल ही रही थी। इसी तरह से देखो C four H nine O के श्रृंखला समावयवों के बारे में देखते हैं हम, ठीक है। C four H nine O यानी कि चार कार्बन, चार कार्बनों को हमने सीधे सीधे जोड़ दिया और ओ एच लगा दिया, ब्यूटेनॉल बन गया। अब हमें तीन कार्बन की श्रृंखला बनानी है, एक दो तीन कार्बन लगा दिए, अब तीन कार्बनों में चौथा कार्बन रह गया। तरीका क्या है, किनारे वाले को छोड़ दो, बीच में जोड़ दो, तो बीच में हमने यहाँ जोड़ दिया, तीन कार्बन की श्रृंखला हो गई। ये हो गया वन टू यानी कि टू मैथिल और प्रोपेनॉल, जिसको हम आइसोप्रोपिल एल्कोहल भी कहते हैं, ठीक है ना, याद रखना, इसको हम कहते हैं आइसोप्रोपिल एल्कोहल, ठीक है ना, ये इसका दूसरा नाम भी है आइसोप्रोपिल एल्कोहल, नहीं इसको ब्यूटिल एल्कोहल कहते हैं, इसको नहीं कहते, सॉरी it's wrong, ठीक है ना। तो ये हो गए श्रृंखला समावयवी। अब अपन बात करते हैं स्थिति या स्थान समावयवता की, पोजीशन आइसोमेरिज्म। पोजीशन आइसोमेरिज्म का मतलब होता है कि कोई क्रियात्मक समूह या प्रतिस्थापी जुड़ा हुआ है तो उसकी स्थिति परिवर्तित हो जाएगी, लेकिन श्रृंखला परिवर्तित नहीं होगी, ठीक है। जैसे देखो हम देखते हैं हेक्सेनॉल के स्थिति समावयवी, ठीक है। पोजीशन आइसोमर को शॉर्ट में हम पी आई लिखते हैं, ठीक है ना, पी आई। तो इसके हम पी आई देखेंगे तो हेक्सेनॉल में हेक्सेन श्रृंखला परिवर्तित नहीं होनी चाहिए। अब इसमें कोई प्रतिस्थापी नहीं है लेकिन क्रियात्मक समूह है तो इस ओ एच की स्थिति परिवर्तित होगी। देखो यहाँ हमने क्या किया, कार्बन की सीधी चेन और उसमें किनारे पर ओ एच को लगा दिया तो बन गया हेक्सेनॉल। सेकंड नंबर पर हमने क्या किया, छः carbon, one two three four five six, इसमें से सेकंड नंबर के कार्बन पर ओ एच लगा दिया तो इसको कहते हैं टू हेक्सेनॉल, ठीक है ना। फिर हमने क्या किया, वन टू थ्री फाइव सिक्स, ठीक है, छः के छः कार्बन लगाए और इसमें तीसरे नंबर के कार्बन पर ओ एच लगा दिया तो ये हो गया थ्री हेक्सेनॉल। अब इसमें और शिफ्टिंग करें अगर कि मैं इसको वन टू थ्री इस कार्बन को, इस ओ एच को यहाँ शिफ्ट कर दूँ तो इधर से तो ये फोर नंबर पे आएगा लेकिन इधर से थ्री नंबर पे आ जाएगा। अंकन हमेशा उस दिशा से किया जाता है जिधर से न्यूनतम अंक मिले तो उसका नाम भी फिर थ्री हेक्सेनॉल होगा, यानी इससे ज़्यादा इसकी स्थिति समावयवी नहीं बनेंगी, ठीक है। ऐसे ही देखो ब्यूटेनॉल के पीआई, ब्यूटेनॉल के पीआई में हमने क्या बनाया कि चार कार्बन लिए, ब्यूट का मतलब चार कार्बन, और लिख रहा है तो ओ एच। अब हम क्या करें कि इसके चार कार्बनों में से यह पहले नंबर पर ओ एच जोड़ा था, अब दूसरे नंबर पर जोड़ दें, यानी कि ये स्थिति आ गई। दूसरे नंबर पर जोड़ेंगे तो इसका नाम हो जाएगा टू ब्यूटेनॉल। और आगे चलेंगे, अगर इसको मैं यहाँ लगा दूं इस ओ एच से तो ये इधर से टू नंबर पर आ जाएगा, तब भी ये टू ब्यूटेनॉल रहेगा, यानी ब्यूटेनॉल के केवल दो स्थिति समावयवी बनेंगे। ऐसे ही देखते हैं प्रोपेनॉल के दो ही स्थिति समावयवी आएंगे। क्या आएंगे, पहले तो हमने एक दो तीन कार्बन की श्रृंखला बनाई और इधर ओ एच लगा दिया तो इसको प्रोपेनॉल कहें, ठीक है। लेकिन अब हमने एक दो तीन कार्बन की श्रृंखला बनाई और बीच वाले कार्बन से ओ एच लगा दिया तो ये टू पोजिशन पर आ गया, तो इसको कहेंगे टू प्रोपेनॉल। तो यहाँ देखना, हम ऊपर से देखते हैं हेक्सेनॉल देखो सब में लगा हुआ है, लेकिन यहाँ कुछ भी नहीं था, यानी कि वन था, ये टू था, ये थ्री था। ऐसे यहाँ देखो ये दोनों ही ब्यूटेनॉल है, लेकिन ये वन है यानी पहले फर्स्ट कार्बन से जुड़ा हुआ था, ये टू हो गया। प्रोपेनॉल में भी देखो ये प्रोपेनॉल है, ये टू प्रोपेनॉल है, और इसको हम कहते हैं आइसोप्रोपिल एल्कोहल, ठीक है ना। अब देखो थोड़ा टिपिकल सा एग्जाम्पल लेती हूँ, टिपिकल सा एग्जाम्पल है हेक्सेनॉल का श्रृंखला समावयवी है टू मैथिल पेंटेनॉल, ठीक है ना। ये हमने बनाया था अभी देखो टू मेथिल पेंटेनॉल, जो हमने इसके हेक्सेनॉल के श्रृंखला समावयवी बनाए थे। अब इसकी देखो स्थिति को हम क्या करेंगे, अभी हमने पहले OH के सापेक्ष देखते हैं, इसमें दो चीज़ें हैं, प्रतिस्थापी भी है और क्रियात्मक समूह भी है, दोनों के सापेक्ष देखेंगे। हाँ, यहाँ हमने OH को एक पर जोड़ रखा है, ठीक है ना, तो टू मेथिल पेंटेनॉल हो गया था। अब पेंटेनॉल नहीं चेंज होगा, ये मैथिल की स्थिति चेंज हो सकती है या ऑल की स्थिति चेंज हो सकती है, दोनों की चेंज हो सकती है। अब हम पहले क्या करें, इस कार्बन से हटा के इस OH को मैं यहाँ जोड़ दूँ इस जगह, ठीक है ना। तो देखो यहाँ जोड़ दूं तो क्या होगा, देखो ये तो टू मेथिल पेंटेनॉल हुआ, फिर मैंने इस OH को यहाँ की बजाय यहाँ जोड़ दिया तो ये वाली स्थिति आ गई, तो इसका नाम क्या हो गया, टू मेथिल तो ऐसे कैसे है, लेकिन अभी हो गया टू पेंटेनॉल, वन था ये टू हो गया, ठीक है ना। अब अगली नेक्स्ट पोजीशन में क्या करूँ मैं, इस OH को यहाँ की बजाय यहाँ शिफ्ट कर दूँ, ठीक है ना। तो यहाँ की बजाय यहाँ शिफ्ट किया तो देखो ये आ गया, इधर शिफ्ट कर दिया, ऊपर नीचे कहीं लिख दो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो ये टू मेथिल तो ऐसे कैसे ही रहेगा, लेकिन अभी one two three four five carbons तो हैं, लेकिन ये OH कहाँ गया, थ्री पर, तो इसको कहते हैं थ्री पेंटेनॉल। और शिफ्टिंग करती हूँ, इस OH को मैं और इधर शिफ्ट कर दूँ इस जगह, ये सी एच टू है बच्चों, है ना, ठीक है ना। अब यहाँ इसको और शिफ्ट कर दूँ तो देखो और शिफ्ट कर दिया मैंने, अब ये तो टू मेथिल पर ही रहेगा, है ना। एक बार हम देखें ये फोर एल्कोहल पर पहुंच जाएगा, लेकिन हम अंकन उधर से करते हैं, अब इधर से देते हैं तो टू और फोर आ रहा है, इधर से देते हैं तो भी टू और फोर आ रहा है, लेकिन हम अंकन उधर से करेंगे। अब जब समान अंकन आ रहा है तो उधर से किया जाता है जिधर से क्रियात्मक समूह को न्यूनतम अंक मिले, तो क्रियात्मक समूह को इधर से न्यूनतम अंक मिल रहा है, तो इसलिए हम यहाँ से अंकन करेंगे तो ये फोर मैथिल हो जाएगा, फोर मैथिल टू पेंटेनॉल, ठीक है ना। और इधर शिफ्ट कर दूं अगर एक किनारे पे बिल्कुल ले आए तो अब यहाँ OH हो जाएगा। तो देखो अगली स्थिति क्या हुई, अगली स्थिति ये हो गई, तो अब यहाँ से नंबर वन दिया जाएगा, one two three four five, तो फोर पर मैथिल आ गया ना, फोर मैथिल, अब ये पेंटेनॉल वन हो गया, यानी कि पेंटेनॉल। देखो यहाँ कहीं भी सेम नंबरिंग नहीं आई है, सब जगह अलग अलग आ रही है ना, ठीक है ना। और देखते हैं, अब हमने OH को तो अंतिम स्थिति तक ला दिया, अब सी एच थ्री की पोजीशन को थोड़ा बदलते हैं। सी एच थ्री की पोजीशन को क्या बदलें कि जैसे यहाँ पर ये वन टू पर थे, यहाँ टू टू पर हो गए। अब मैं इस सी एच थ्री को इधर शिफ्ट कर दूँ, केवल सी एच थ्री को इधर शिफ्ट कर देती हूँ। तो देखो सी एच थ्री को अगर मैं इधर शिफ्ट कर देती हूँ तो देखो ये क्या हुआ, यहाँ सी एच टू यहीं जुड़ा हुआ है, सी एच थ्री पहले यहाँ था, इसमें देखिए है ना सी एच थ्री यहाँ, अब मैंने इसको यहाँ इस वाले कार्बन पर शिफ्ट कर दिया, ये one two three third carbon पर कर दिया है, तो वन टू थ्री, तो इसका नाम क्या होगा, ये टू मेथिल पेंटेनॉल था, अब क्या हो गया, थ्री मेथिल पेंटेनॉल हो गया, ठीक है ना। और देखें इसकी एक स्थिति और हो सकती है क्या, कि मैं यहाँ से जब मैंने इसके सी एच थ्री को शिफ्ट किया है तो अब ओ एच को भी ऐसे ही शिफ्ट कर दूँ, सेम टू सेम। तो जब ओ एच को भी ऐसे ही शिफ्ट कर दूंगी तो देखो ये नई स्थिति आ गई, C H three C H three, अब ये इस वाले सी एच पर, ठीक है ना, ये दोनों ही चीज़ें मैंने इस वाले कार्बन पर शिफ्ट कर दी हैं, तो C H three C H two ऐसे कैसे रहेगा, ये रहा, और सी एच थ्री और ओ एच दोनों ही बीच वाले कार्बन पर आ गए, तो ये सी एच टू हो गया और ये सी एच थ्री हो गया, इसका नाम क्या हो गया, थ्री मैथिल थ्री पेंटेनॉल, ठीक है ना। तो इस तरह से इस टू मैथिल पेंटेनॉल के कुल मिलाकर सात स्थिति समावयवी बनते हैं, ठीक है ना। देखिए सात स्थिति समावयवी बन रहे हैं कुल मिलाकर। तो इस तरह से होती है ये स्थिति या स्थान समावयवता। अगली देखते हैं हम क्रियात्मक समूह समावयवता। क्रियात्मक समूह समावयवता का मतलब क्या हुआ, अणुसूत्र तो समान रहना चाहिए लेकिन क्रियात्मक समूह बदल जाना चाहिए, <clears throat> है ना। और क्रियात्मक समूह समावयवता जो प्रदर्शित करने वाले हैं कुल मिला के कितने समूह हैं, छह समूह हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है, ठीक है ना। उन छह समूहों में से एल्कोहल और ईथर आपस में क्रियात्मक समूह समावयवता प्रदर्शित करते हैं। देखो मैं वापस रिवाइज करवाती हूँ, वो छह समूह कौन-कौन से हैं जो क्रियात्मक समूह समावयवता प्रदर्शित करते हैं। पहले तो हैं आर ओ एच और आर ओ आर, यानी इनको तो कहते हैं हम एल्कोहल और इनको कहते हैं हम ईथर। दूसरे होते हैं आर सी ओ ओ एच और आर सी ओ ओ आर, यानी इनको तो कहते हैं हम कार्बोक्सिलिक अम्ल और इनको कहते हैं एस्टर। तीसरे होते हैं आर सी एच ओ और आर सी ओ आर, यानी इनको तो कहते हैं हम एल्डिहाइड और इनको कहते हैं हम कीटोन, ठीक है ना। फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर पर आते हैं आर सी एन और आर एन सी, यानी कि होते हैं साइनाइड और ये होते हैं आइसोसाइनाइड। फाइव नंबर पर आर एन ओ टू और आर ओ एन ओ, इनको कहते हैं नाइट्रोएल्केन, इनको कहते हैं एल्किल नाइट्राइट। और छः छः सिक्स नंबर पर आती हैं वन डिग्री, टू डिग्री एवं थ्री डिग्री एमीन, है ना। केवल ये ही छह ग्रुप हैं जो आपस में क्रियात्मक समूह समावयवता प्रदर्शित करते हैं, जिसमें हम यहाँ देखेंगे कि एल्कोहल और ईथर आपस में क्रियात्मक समूह समावयवता प्रदर्शित करते हैं। अब देखो कैसे करते हैं, आर ओ एच और आर ओ आर में अंतर क्या है कि यहाँ से एच हटके इस आर में से कोई कार्बन श्रृंखला आ जाएगी। देखो एग्जाम्पल से देखते हैं, बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा। C three H eight O, C three H eight O का मतलब तीन कार्बन, आठ हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है। तो मैंने क्या किया, तीनों कार्बनों को श्रृंखला में जोड़ दिया और उनसे एक ओ लगा दिया, उनकी संयोजकताएं पूरी की, उनकी संयोजकताएं पूरी की तो ऑटोमेटिकली प्रोपेनॉल बन जाएगा। कार्बन की संयोजकता चार होती है तो तीन यहाँ लगेंगे, दो यहाँ लगेंगे, दो यहाँ लगेंगे। ऑक्सीजन की संयोजकता दो होती है, एक पूरी हो रही थी, एक और लग गया तो प्रोपेनॉल बन गया। अब ईथर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं कि इस तरफ से कम से कम एक कार्बन को उस तरफ ले जाओ, कम से कम एक कार्बन को, ठीक है ना। मतलब मैं मैंने क्या कहा कि यहाँ पर स्थिति अभी थी ये, ठीक है ना, तभी प्रोपेनॉल बना था। अब मैंने क्या किया कि कम से कम एक कार्बन को इधर ले गई। अब इसकी संयोजकता पूरी करूं तो C S three, C H two और ये बन गया सी एच थ्री। ऑक्सीजन की जरूरत ही नहीं है, दो संयोजकता होती है, पूरा बन गया। तो अब देखो ये एक कार्बन श्रृंखला, ये भी एक कार्बन श्रृंखला और बीच में आ गया ओ, यानी ये क्या बन गया अब ईथर। और ईथर का नामकरण कैसे किया जाता है, ईथर का नामकरण करते हैं कि जब ऑक्सीजन से दो अलग-अलग कार्बन श्रृंखलाएं जुड़ रही हैं तो उनमें से छोटी कार्बन श्रृंखला को ऑक्सीजन के साथ जोड़ देते हैं।
ठीक है ना। छोटी कार्बन श्रृंखला में कितने कार्बन हैं? एक। एक कार्बन को हम लिखते हैं मैथ, ठीक है ना। ये किसके साथ जुड़ रहा है? ऑक्सीजन के साथ, तो बन गया मैथॉक्सी, तो ये तो बन गया मैथॉक्सी। अब ये दो कार्बन की श्रृंखला जिसमें सिंगल बॉन्ड है, दो कार्बन के लिए एथ कहते हैं, सिंगल बॉन्ड के लिए एन कहते हैं, तो इसका नाम हो गया एथेन, यानी कि मैथॉक्सी एथेन, ठीक है ना। तो देखिए हमने यहाँ ये किया है, C H three C H two C H two को प्रोपेनॉल कह रहे थे और इसका नाम ये तो बन गया प्रतिस्थापी के रूप में मैथॉक्सी, और ये बन गया एथेन, ये ईथर हो गया। ऐसे ही ब्यूटेनॉल का देखें हम, एक दो तीन चार, चार कार्बन और उससे ओ एच जुड़ा है, ब्यूटेनॉल हो गया। अब इसमें कम से कम एक कार्बन को उधर ले जाती हूँ तो ये कार्बन इधर जाएगा, तो ये तो बन गया मैथॉक्सी और ये बन गया प्रोपेन। या हम ऐसा भी कर सकते हैं कि दो कार्बन को इधर ले जाते, यहाँ से दो कार्बनों को उधर ले जाते, दो कार्बनों को ले जाएंगे तो दोनों तरफ समान रूप से ईथर अल्किल एल्किल समूह आ गए, तो किसी भी एक को हम ऑक्सीजन के साथ जोड़ दें तो यहाँ भी दो कार्बन है तो एथ, ऑक्सीजन के साथ जुड़ा तो एथॉक्सी, ठीक है, और यहाँ भी दो कार्बन की श्रृंखला बची है तो इथेन, तो इसका नाम हो गया एथॉक्सी एथेन। तो ये एल्कोहल जो है इसके साथ या इसके साथ क्रियात्मक समूह समावयवता प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। अगली बात करते हैं प्रकाशिक समावयवता की। तो प्रकाशिक समावयवता के लिए शर्त होती है कि किरेल या असममित कार्बन होना चाहिए। तो जब असममित कार्बन होगा तो ही प्रकाशिक समावयवता होगी, अन्यथा नहीं होगी। जैसे टू ब्यूटेनॉल, टू ब्यूटेनॉल में ये वाला कार्बन देखो किरेल है, क्यों है? क्योंकि यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ सी एच थ्री है, यहाँ ओ एच है और यहाँ पर एथिल है। किरेल कार्बन याद है ना, किरेल कार्बन का मतलब वो कार्बन जिसकी चारों ही जो संयोजकताएं होती हैं वो भिन्न भिन्न समूहों से पूरी हो रही होती हैं। तो यहाँ चारों तरफ अलग अलग चीज, इसमें यहाँ किरेल कार्बन है तो इसका मतलब है प्रकाशिक रूप से सक्रिय है, ठीक है ना। हमें कोई भी एग्जाम्पल दिया जाए, हमसे कहा जाए टू प्रोपेनॉल प्रकाशिक रूप से सक्रिय होगा या नहीं होगा, ठीक है ना, हमें बताना है। तो टू प्रोपेनॉल कैसे लिखें हम, टू प्रोपेनॉल, ठीक है ना। तो प्रोपेनॉल का मतलब तो हो गया तीन कार्बन, टू प्रोपेनॉल है यानी कि ऑल कहाँ जुड़ रहा है, ओ एच पर। इसकी संयोजकता पूरी करें तो यहाँ एच है, यहाँ सी एच थ्री है, यहाँ भी सी एच थ्री है, तो इस कार्बन की एक संयोजकता एच से पूरी हो रही है, एक ओ एच से पूरी हो रही है, लेकिन दोनों तरफ ये समान समूह आ गए तो ये किरेल नहीं है, तो ये प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित नहीं करेगा। लेकिन टू ब्यूटेनॉल, टू ब्यूटेनॉल बनाया तो हमने क्या किया, चार कार्बन की चेन बनाई, एक ओ एच लगा दिया। अब इसकी संयोजकताएं पूरी करें तो ये सी एच थ्री, यहाँ C H two, C H three, यानी यहाँ तो जुड़ा है ये एथाइल ग्रुप, यहाँ जुड़ा है मिथाइल, ये एच और ये ओ एच, चारों ही अलग अलग हैं, तो ये किरेल कार्बन हो गया, तो ये प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करेगा। ठीक है, ऐसे ही <clears throat> टू पेंटेनॉल, टू पेंटेनॉल का मतलब पांच कार्बन की श्रृंखला, फिर उस पर टू पर ओ एच जुड़ा, हमने संयोजकता पूरी की तो देखो एच, यहाँ सी एच थ्री, यहाँ ओ एच और यहाँ ये प्रोपिल समूह, तो ये क्रिल कार्बन हो गया, प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करेगा। थ्री मैथिल हेक्सी, थ्री हेक्सेनॉल अभी बताया था ये एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भी मैंने आपको, ठीक है। थ्री मैथिल थ्री हेक्सेनॉल में इससे एक तरफ सी मेथाइल है, एक तरफ इथाइल है, एक तरफ प्रोपाइल है और एक तरफ ओ एच है, सभी चीज़ें अलग अलग हैं, तो ये भी प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करेगा, ठीक है ना। और ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित करने के लिए डबल बॉन्ड का होना जरूरी है। हम पढ़ रहे हैं एल्कोहलों को, एल्कोहलों में यानी एल्केनॉल्स को, और इनमें डबल बॉन्ड नहीं होता तो ये ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित नहीं करते, ठीक है ना। तो इस तरीके से एल्कोहलों में <clears throat> कुल मिला के श्रृंखला समावयवता यानी कि चेन आइसोमेरिज्म पाया जाता है, स्थिति या पोजीशन आइसोमेरिज्म पाया जाता है, फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म पाया जाता है। अगर क्रिल कार्बन होगा, ठीक है ना, तो प्रकाशिक समावयवता भी पाई जाएगी, और अगर डबल बॉन्ड यानी वाइनिलिक या एलिलिक प्रकार के एल्कोहल होंगे तो हो सकता है उनमें ज्यामितीय समावयवता भी हो, पर हम एल्केनॉल्स की बात करते हैं तो उनमें ज्यामितीय समावयवता नहीं होती। ये चार प्रकार की समावयवताएं पाई जाती हैं, ठीक है। मुझे लगता है आपको समावयवता का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। Thank you.